नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं वर्ष 2024 का आखिरी महीना वृषभ राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। यहां एक बात मैं आपको अवश्य बताना चाहूंगा, 2024 में तो आपने अपने जीवन में बड़े उतार चढ़ाव देख लिए हैं, किंतु यही वो महीना है जो 2025 में आपको एक श्रेष्ठ ऊंचाइयों की तरफ ले जाने का नींव रखने वाला है। और इसमें आपकी कुंडली के तीन ब्रह्म कारक ग्रह उतारू हो रहे हैं कि जितनी समस्या देखनी थी देख ली है, अब 2025 में कीजिए आप श्रेष्ठ ऊंचाइयों के साथ प्रवेश। कौन से वो ग्रह हैं, क्या फल देंगे, क्या इनके परिणाम रहेंगे, सब कुछ आज के ही इस कार्यक्रम में जानने वाले हैं। किंतु हमेशा की तरह क्रमबद्धता से बारीकी से समझेंगे कि किन अवस्थाओं के चलते हमें किन-किन बातों का ध्यान रखते हुए आगे बढ़ना है। हम चर्चा करेंगे आज के इस कार्यक्रम में आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपके फाइनेंस के बारे में, आपके कर्म क्षेत्र के बारे में, भाग्य दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, विद्या क्षेत्र के अंदर वृषभ राशि वाले जातकों को कैसे फल मिलने वाले हैं, दाम्पत्य जीवन, प्रेम संबंध और यात्राओं के बारे में भी हम चर्चा करेंगे। और हमेशा की तरह जिसकी आप सबसे ज्यादा डिमांड करते हैं कि इस महीने में हमारे शुभ अंक, शुभ रंग और शुभ दिवस कौन से होंगे, और अंतिम चरण में उस ब्रह्म की के बारे में जिनका पालन कर कर आप बना सकते हैं इस महीने को यादगार। सर्वप्रथम स्थिति में चर्चा करते हैं कि शास्त्र कहता है पहला सुख हर व्यक्ति के लिए है निरोगी काया। आपके लिए यह महीना वृषभ राशि वाले जातकों के लिए अगर पिछले समय में भी आपने स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव देखे हैं तो ये एक पहला संकेत 2025 में आपको श्रेष्ठ सफलता की तरफ ले जाने वाला योग बना रहा है कि इस महीने आपका स्वास्थ्य बड़ा ही प्रसन्न रहेगा, स्वस्थ रहेगा, मन प्रसन्न और स्वास्थ्य स्वस्थता की स्थिति का योग ये महीना संकेत दे रहा है, जिसमें आप एक अलग ऊर्जा, एक अलग पॉजिटिविटी के साथ में अपने कर्म क्षेत्र में दमखम लगाते हुए श्रेष्ठ सफलताओं की तरफ आगे बढ़ते हुए दिखाई देंगे। धन दृष्टिकोण में मैं कहूंगा चाहे जितना उतार चढ़ाव आपने 2024 के अंदर देखा हो, किंतु यही वो महीना, क्योंकि मैं आपको कह रहा हूं 2025 में श्रेष्ठ सफलता को नींव स्वरूप में रखने वाला ये महीना है और ये संकेत आपके लिए धन दृष्टिकोण में बना हुआ है। धन से संबंधित रुके हुए कार्य आपके पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। किसी के पास आपका पैसा अटका हुआ है वो इस महीने में आने के प्रबल योग बन रहे हैं। फाइनेंस से रिलेटेड किसी भी प्रकार के बड़े डिसीजन की तरफ आप जाना चाह सकते हैं। इस महीने में निसंकोच होकर आगे बढ़िए, आपके लिए बेहद सुंदर अवस्था के योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। कर्म क्षेत्र की अवस्था में आपको इस महीने में नए कार्यों की अपॉर्चुनिटी बनकर आएगी।
आप अपने कार्य में बड़ी उमंग उत्साह के साथ में अपने कार्यों को पूर्ण करने का योग बनाएं, इस प्रकार का योग बनने जा रहा है। एक से अधिक आय के आयाम आपके जीवन में प्रवेश होने जा रहे हैं, जहां आपकी प्लानिंग कुछ नया करने पर विचार करे कि 2025 में जितना कुछ घटित हो चुका है हो चुका है, 2025 के लिए मुझे क्या करना है, इसकी एक श्रेष्ठ कारक प्लानिंग आप इसी महीने से निर्मित करते हुए दिखाई दें और सबसे अच्छी अवस्था है कि उस प्लानिंग में आपको सफलता भी मिले। प्रयास तो आपने 2024 में भी किए हैं, किंतु परिणाम आपके सामने है कि वो स्थितियां निकल कर नहीं आ पाई जो आप चाह रहे थे। किंतु इस महीने में आपके द्वारा जो नई प्लानिंग, नए कार्य की स्थिति की तरफ का आकर्षण बढ़ेगा, ये देने जा रहा है आपको इस महीने से सफलता। भाग्य इन अवस्थाओं में धन दृष्टिकोण में, कर्म दृष्टिकोण में, मन की स्थितियों में, स्वास्थ्य दृष्टिकोण में परिपूर्णता से कूट कूट कर यह कह रहा है कि दिसंबर के महीने से मैं आपके साथ खड़ा हूं। और आप सभी लोग जानते हैं कि मेहनत तो एक रिक्शा चलाने वाला भी कर रहा है, किंतु जब मेहनत में भाग्य का साथ जुड़ जाए तो वही व्यक्ति बन जाता है व्यक्ति विशेष। और यही स्थिति आपके लिए इस महीने से निर्मित होने जा रही है, जो आपको अनुभूति कराएगी कि हाँ भैया जी, जितने उतार चढ़ाव देखने थे देख लिए हैं, अब 2025 में मेरा श्रेष्ठ कारक प्रवेश होने जा रहा है। विद्या दृष्टिकोण पर हम चर्चा करते हैं तो विद्या की स्थिति भी इस महीने में सभी वृषभ राशि वाले विद्यार्थियों के लिए एक बेहद सुंदर अवस्था का योग बनाकर दे रही है, जहां आपको कंपटीशन में बहुत अच्छे योग बने। आपकी विद्या में जो पिछले समय में रुचि समाप्त हो रही थी, कंप्यूटर मोबाइल खेलना कूदने की तरफ का रुझान बढ़ रहा था, उससे अलग हटकर आप विद्या की तरफ एकाग्रचित्तता, कंसंट्रेशन के साथ में आगे बढ़े और यही योग आपको सफलता दिलाता हुआ पाया जाएगा। दाम्पत्य जीवन पर यदि हम चर्चा करते हैं तो यहाँ थोड़ा सा आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता रहेगी, अन्यथा आप अपने पार्टनर के साथ में कहीं ना कहीं हो सकता है व्यस्तता के चलते अपने पार्टनर को समय ना दें और इस कारण आपके पार्टनर में छोटे-छोटे से मतभेद की स्थिति बने। इस अवस्था में आपके पार्टनर के स्वास्थ्य में भी थोड़े से प्रभावशाली योग देखने को मिल सकते हैं, तो यहाँ अपने पार्टनर के स्वास्थ्य का ध्यान रखें और ऐसे योगों को इग्नोर करें जो आप दोनों के बीच में अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू क्रिएट कर सकते हैं। बाकी अवस्थाएं परिपूर्णता से आपके लिए कार्य करती हुई दिखाई देंगी। अगर आप व्यापारिक यात्रा कर रहे हैं तो मैं आपको कहूंगा कि आपके लिए बड़ा ही अच्छा योग बनता है। 1 दिसंबर से 28 दिसंबर के मध्य कीजिए, आपको बड़े अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे। 28 दिसंबर के बाद में 2-3-4 दिन बचेंगे शेष में, वहां पर आपको यात्रा का प्लानिंग अर्थात महीने के एंड में जाकर आपको व्यापारिक यात्रा का प्लानिंग नहीं करना चाहिए। बाकी पूरे महीने में आप व्यापारिक यात्रा करते हैं, आपके लिए बहुत अच्छे लाभ रहेंगे। भौतिक सुखों को अर्जित करने वाली यात्रा पूरे महीने कर सकते हैं।
जितने भी वृषभ राशि के लोग रिलेशनशिप में बने हुए हैं, ये महीना इस आपके लिए रिलेशनशिप को बहुत अच्छा मजबूती देता हुआ पाया जाएगा। आपकी रिलेशनशिप में कुछ ऐसी मेमोरीज को ऐड करेगा जो आपकी रिलेशन को और मजबूत करती है। तो हर तरीके से वृषभ राशि वाले जातकों के लिए ये महीना इंगित कर रहा है कि तीन तीन आपकी कुंडली के ब्रह्म कारक ग्रह समय आने से पहले ये संकेत दे रहे हैं कि आपके जीवन में बड़े बदलाव आने जा रहे हैं। ब्रह्म की के बारे में हम चर्चा करेंगे, किंतु उससे पहले शुभ रंगों की चर्चा करते हैं। हरा रंग, सफेद रंग, काला और नीले रंग का जितना ज्यादा आप खाना पहनना आसपास के वातावरण में प्रयोजन में लाएंगे, ये कलर आपको सकारात्मक ऊर्जा, एक प्रसन्न मुद्रा का योग प्रदान करते हुए पाए जाएंगे। शुभ दिवस की यदि हम चर्चा करते हैं, कोई भी बड़ा कार्य आप इस महीने में कर रहे हो जिसमें आपका प्रयास है कि इस कार्य में तो मुझे सफलता मिलनी ही चाहिए, तो आप प्रयास कीजिए बुधवार, शुक्रवार और शनिवार को कार्य कीजिए, इसमें आपकी सफलता की परसेंटेज बहुत अधिक मात्रा में बढ़ती हुई दिखाई देगी। शुभ अंक की यदि हम चर्चा करते हैं तो दो, तीन और छह, इनको सिंगल डिजिट में या टोटल के मूलांक में किसी भी प्रकार से आप प्रयोजन में लाइए, ये नंबर बन जाएंगे आपके लिए लकी चार्म। दुर्गा की आराधना करना इस महीने में आपके लिए बहुत अच्छा है, किसी भी स्वरूप में कीजिए। महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती, त्रिगुणात्म शक्ति का, राजराजेश्वरी जगदम्बा का किसी भी प्रकार से यदि आप इस महीने में आराधना करते हैं, चाहे इनका जाप करें, चाहे इनका पाठ करें, चाहे इनकी स्तुति करें, किसी भी प्रकार से ये अवस्था करने पर आप देखेंगे कि इस महीने में आपको विशेष लाभ होता हुआ पाया जाएगा। इसी के साथ में बड़ा अच्छा योग बनता है, सूर्य देव को महीने में अर्घ दीजिएगा। जल में कोई चंदन, अक्षत, पुष्प मत मिलाइए, सादे जल से अपने सर से ऊंचा करके जल चढ़ाइए। जो धारा नीचे गिरेगी उसमें से सूर्य भगवान के दर्शन कर कर जीवन में तेजस्व की कामना का ध्यान कीजिए। 2025 में सूर्य जैसा प्रकाश कर रहा है आपका इंतजार। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।